पॉलिटिकल आतिश बाजी पॉलिटिकल आतिश बाजी मंच सच चुका है आप देख रहे हैं हमारी दुकानदारी सच चुकी है हमारे सामने बहुत सारा आतिश बाजी का सामान है बहुत सारे पटाखे हैं फुल जड़िया हैं और ये सिर्फ आम पटाखे फुल जड़िया आतिश बाजी का सामान नहीं है इसमें मसाला भरा हुआ है पॉलिटिक्स का बिल्कुल यहाँ पर पॉलिटिकल आतिश बाजी ये प्रोग्राम खास नम इसी के लिए लेकर आए हैं क्योंकि आतिश बाजी तो होगी ही इस मंच पर इस मंच पर आतिश बाजी भी होगी लेकिन ये आम आतिश बाजी नहीं होगी जो यह आप पटाके देख पा रही है यहाँ पर ये कोई आम पटाके नहीं है इनके अंदर भरी गई है पॉलिटिकल मसाला इनके अंदर भरा गया जी बिलकुल देखे दिपावली का मौका है और चुनाव का मौसम है पांच राज्यों में विधान सभा चुनाव होने जा रहे हैं और फिर उसके ठीक बाद माहौल तयार हो जाएगा 2019 लोग सभा चुनाव को लेकर जिस पर सभी की नजर बनी हुई है विधान सभा चुनाव की बात हो या फिर उसके बाद लोग सभा चुनाव की बात हो उसमें ये तमाम आतिश बाजी किस तरीके से काम आएगी और कौन ये पटाके फोड़ेगा किसकी चुनाव के बाद दिव बनेगी इस आतिश बाजी के जरीए इस पूरे सामान के जरीए हम पॉलिटिक्स का पूरा गुणा भाग आपको समझाएंगे बिल्कुल पॉलिटिक्स का पूरा गुणा भाग आपको समझाने की कोशिश की जाएगी क्योंकि आतिश बाजी पॉलिटिकल फील्ड में भी हो र यह अपको बताएंगे। की कोशिश करेंगे। समझने की कोशिश करेंगे। लगों भी अपनी राए अपने विचार हमारे सांजा कर सकते हैं। आप हमें bτα सकते हैं कि आखर आप लोगों का क्या माणना है। कि ये दिवाली किस की शुब होने वाली है और किसके लिए दिवाला निकलने वाला है कौन चुनाओ के बाद भी दिवाली मना सकता है और कौन इस दिवाली के ऊपर भी मायूस है टेल्वीजन स्क्रीन के उपर जो नंबर आपको दिखाई दे रहा है वो डायल करके आप भी कार्यकरम का हिस्सा बन सकते हैं अपनी राय अपने विचार हमारे साथ सांजा कर सकते हैं सवाल ये है कि आखिर आप क्या मानते हैं कि चुनाव में आखिर कौन धमाका करने वाला है और कौन फुस हो जाएगा कौन से मुद्दे से दहलेंगे विरोधी ये भी बड़ा सवाल है आप इस पर भी अपना जवाब हमारे साथ साजा कर सकते हैं यहां वो कौन से वादे होंगे जो जनता को बहलाएंगे वो वादों के रंग कौन से होंगे कौन सी आतिशबाजी होगी जो जनता को अट्रेक्ट करेगी आखिर किसकी मनेगी दिवाली और किसका निकलेगा दिवाला ये भी बड़ा सवाल है आप हमें बता सकते हैं आपको क्या लगता है किसकी दिवाली आखिर मनने वाली है अभी तो दिवाली है लेकिन पांच राज्यों की जो चुनाव होने है या फिर उसके बाद जो देश की आम चुनाव होने हैं उसके बाद किसकी देवाली मंती हुई नज़र आएगी और किसका देवाला निकलता हुआ नज़र आएगा ये तमाम दर्शक तो हमारे साथ सांजा करेंगे ही अपने विचार लेकिन अवंतिका इन पताखों के जरीए आप अगर समझाना चाहें आपकी दुकान में आपके स्टॉल पर किस-किस तरीके के पताखे हैं और उसके बाद हम एके करके विचलेशन करेंगे कि ये पताखे किस चीज का रूप है इन पताखों के अंदर कौन सी पॉलिटिक्स का बारूद भरा हुआ है क्या-क्या खास है उन्तिक आपके स्टॉल पर इसके अलावा यहां पर अनार रखा है अनार जो सबकी पसंद होता है क्योंकि बहता है अनार है इसके साथी चर्खी भी यहां पर पर और बुलेट बम है यहां पर जिनकी सबसे तेज आवास सुनाई देती है चर्की भी यहां पर शामल की गई है और साथी यहां पर लड़ी वाले बाम में और सबसे इंपॉर्टेंट फूख बम है यहीं तमाम सामान मेरी तरफ भी आपको फुल जड़ियां इस तरफ भी द लड़ी वाले बॉम भी इस तरफ हैं दरसल मसाला अलग-अलग है जैसा कि आउन्तिका ने बताया आउन्तिका एके करके आप समझाईएगा और बताईएगा कि कौन सा वो पहला पटाखा है कौन सी वो पहली आतिश बाजी है जो महतपूर्ण रहने वाली है इन पांच जो कि विधानसभा चुनाव है उसके बाद आम चुनाव है कौन सा पटाखा है जो महतपूर्ण रहने वाला है अगर अभी पर हम नज़र डाले महेंद्र तो करनाटक में उपचुनाव हुए हैं करनाटक के उपचुनावों के नतीजे आ गए हैं जिसके बाद कॉंग्रेस तो सबसे पहले जो मेरा पटाका है वो राहूल गांधी के लिए ही है क्योंकि राहूल गांधी की आवाज वह हर तरफ सुनाई लिए रही है उन की आवा जिस तरह से वह भाशाण दे रहू है किंद्र की मोदी सरकार को गेरते हुए नजर आ रही है इसलिए अभी क्योंकि करनाटक में भी राहूल गांधी का नाम चमका है तो उम्मीद यही है और जो आसाड नजर आ रही है हाला कि अभी बहुत जल्दी होगी कहना कि किसके फेवर में जाएगा चुनाव लेकिन राहुल गांधी का पताखा जो है जो राहुल गांधी पताखा है वो जरूर चमकने वाला है जी बिलकुल देखिए राहुल गांधी का जो पताखा है वो चमकने वाला है ये दावा है लेकिन मैं शुरुआत करूँगा अपनी फुल जड़ी से ये फुल जड़िया है मेरे पास और ये फुल जड़िया है बयान बाजी की ये फुल जड़िया है नारे बाजी की आप देखिएगा कि चुनाव का जब मौसम आता है तो बहुत सारे मुद्दे पीछे चले जाते हैं और ये जो बयान बाजी की फुल जड़िया हैं ये बहुत ज़्यादा जलाई जाती हैं और इन्हीं के जरीए एक रोशनी ऐसी फैलाई जाती है एक चकाजॉंद ऐसी होती है जिसमें तमाम मुद्दे कहीं अंधकार में समा जाते हैं और जो तमाम तरीके के और आतिशबाजियां होती हैं वो पीछे हो जाती हैं आप देखेंगे के जब भी माहूल होता है आप गली बाजी सबसे मेटपॉर्ण रोल जो है अदा करती है जब चुनाव आसपास होती है तो बयान बाजी उस वक्त सबसे ज़्यादा खेल कर जाती है जी और बयान बाजियों के आधार पर ही हमारे देश में नेता भाशन देते हैं हमारे देश में नेता बाशन देते हैं हमारे यह बयान बाजियां ही है जो चुनाव में किसी के लिए ऐसा काम कर देती है कि फिर दिवाली मन जाती है या फिर चुनाव में यह बयान बाजियां ही है जो ऐसा काम कर देती है कि दिवाला निकाल देती है बिल्कुल महें जो एक और बात यहां पर कि बयान बाजी की जो फुल बड़ी हो जाती है और जो अच्छे अच्छे प्रेयर से उनका भी गेम बिगार देती है और फुल जड़ी के यही तो खास बात आप देखेंगे कि फुल जड़ी सबसे छोटी ऐसी आतिश बाजी है ऐसा जरिया है बारूद का या सेलिब्रेशन का कि बच्चे भी उसे चला लेते हैं जैसा कि अंतिका ने कहा कि छुट भाईये नेता भी बड़ी बड़ी बयान बाजिया कर देते हैं और उन बयान बाजियों के जरिये अपना खद उंचा करने की कोशिश करते हैं और में स्ट्रीम मीडिया में एक खबर बनने की कोशिश करते हैं सुर्खियां बनने की कोशिश करते ना सिर्फ कोशिश करते हैं बलके बन भी जाते हैं लेकिन ये बयानबाजिया बहुत बार खेल भी विगार देती हैं इस तरीके से हमने गुजरात में देखा था मनी शंकर अयर ने खेल विगार दिया था कॉंग्रेस का लेकिन मनी शंकर अयर ने अब एक बार फिर से ऐसी ही बयानबाजी कर दी है बयानबाजियों का दौर तो चलेगा ही चुकि चुनाव पास में हो इसलिए इस तरह ही बयानबाजियां अब और जादा चुनावों के आसपा सुनाई देने लग जाती है मडिशंकर ईयर ने एक बार फिर से ऐसा ही बयान दिया है हिटलर उसने कहा दिया है नी ये मलिकारज़ुन खड़गे ने जब किबार. अब रिस तरीके की बयान बाजिया हो रहे हैं साथ ही इस फुल जड़ी में नारे बाजी भी थी उसका भी जिक्र करेंगे लेकिन छोटे से देख के बाद देख के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है पॉलिटिकल आतिश बाजी जारी है अवंतिका अगला कौन सा पटाखा है अगली कौन सी आतिश बाजी है जिसमें पॉलिटिकल मसाला मिला हुआ है अगली जो मेरी आतिश बाजी है वो है ये चर्खी इन चर्खी की खास्थियत है कि जब चुनाव आते हैं तो अक्सर ऐसी पार्टीयां छोटी-छोटी पार्टीयां जो अपनी एक जगा तर्ाशने लगाती है कि ये चर्खी घूमती है और अपना स्पेस एक बनाने की करती है और यही जो है कुछ चोटी पार्टिया है जो यही प्रयास बीकरती है अगर आ बिहार में अभी जो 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 स्वाकर typing पर भी नजर डालेंगे एंडिये के लिए मुश्किल इसलिए हो रही है क्योंकि एंडिये में जो है कई पार्टियां शामिल है बिहार के अंदर बीजेपी है और इसके साथ ही जेडियू है आरेलेस्पी है लजेपी है तो अब इन सभी जो पार्टियं है बीजेपी के अलावा जो जेडियू है आरेलेस्पी है लजेपी है ये अपना-पना स्पेस तलाशने की कोशिश कर रही ह अगर उन्हें फायदा नज़र आएगा तो बीजेपी के साथ जाएगी अगला चुनाव लड़ेंगी और अगर उन्हें उनके मन मताबिक सीथ नहीं मिलती है तो पार्टी बिदलने को भी वो तैयार है तो अपना स्पेस बनाने की कोशिश की जा रही है और यही एक वज़ा ह है कि वो एंडिये में ही शामल रहेंगे तो कहीं अपनी जमीन तराशने की कोशिश की जा रही है और यह मतलब यह चक्री और ज्यादा इसलिए भी घूम रही है ज्यादा स्पेस इसको इसलिए भी चाहिए क्योंकि बिहार में एक और जो चक्री घूम रही है ना नितीश की है और जो खबर आ रही है कि आधी-आधी सीटों के उपर समझोता हो गया है बीजेपी के बीच में और नितिश कुमार के बीच में कितने बहतरीन तरीके से स्पेस बनाया है बिहार में जेडियू ने एंडिये के अंदर बिहार के अंदर जो चुनाव होगा क्योंकि सीधे धंकी देदी थी कि अगर हमारे हमें हमारे मन मताबिक सीट नहीं मिलेगी तो एंडिये के साथ जरूरी नहीं कि हम चुनाव लड़े भी तो इसी के लिए आप जो है आखरकार ये समझोता हो गया है स्पेस जो है नितिश कुमार को मिलता हुआ नजर आ रहे कि बीजेपी और जो जेडियू है वो बराबर बराबर सीटों पर चुनाव लड़ने वाली है और ये इस चक्री के चक्र से एक बात और समझने की कोशिश कीजिएगा कि बार बार ये कहा जाता है कि ये तो कॉंग्रेस ही है लालाइट है जो तमाम पार्टियों को एक साथ करने के लिए जु कोशिशी है अपने जो तमाम सदस्य हैं अलाइज हैं उनको एक जुट बनाए रखने के और अब देखिए कितनी सीटे उससे आगे थी बीजेपी बिल्कुल और फिर भी चंद सीटों वाली जेडियू को बराबर हिस्सेदारी दी जा रही है जो आपने यहां पर बात कही कि जो कॉंगर्स के लिए ही का जाता थे कि अभी जो कहा जा रहा है कि कॉंगर्स ही ललायत है कि महागड़ बंदन एक बनाने की कोशिश की जा रही है सभी पार्टियों को साथ जोडने की कोशिश की जा रही है लेकिन उसकी एक वज़ए ये भी कह सकते हैं कि बीजेपी दो पूरा इनके साथ के जो लोग है इतना उत्साहा जो बढ़ा है इनका देखे जो है गिने चुने राज्यों में बीजेपी की सरकार होती थी लेकिन अब एक एक कर उसके बाद जो है लगभग पूरे देश को ही भगवा रंग में बदल दिया गया है जंडा पूरे देश में हर राज में लहराता हुआ लगभग नजर आ रहा है कुछ एक गिने चुने राज्य रहे गए हैं करनाटक में गठवंधन के साथ जहां पर कॉंग्रेस आपको थोड़ी बहुत नजर आ जाएगी और इसलिए कहीं न कहीं बीजेपी थी ललायत जो है बीजेपी के लिए नहीं चुनाब जीच सकते हैं। आपकी चक्री घूम रही थी NDA मेरी चक्री घूम रही है UPA मेरी चक्री घूम रही है महागठ बंधन में यह TMC की चक्री है ममता बनर जी की चक्री है यह मायावती की चक्री है बीएसबी की चक्री है और यह ऐसी चक्री है जिसको प्रिडिक्ट करना बड़ा मुश्किल है यह कितने चक्र लगाएगी कितनी इसमें से रोशनी छूटेगी कितनी इसमें से लप्टे निकलेंगी और कहां पर जाकर किस सि मायवती एलान कर चुकी है, कॉंग्रेस के साथ तो वो चुनाव नहीं लड़ने वाली है, तो एक चक्र कम हो गया इस महागडवन्दन की चक्री वे से, एक चक्र ठीक करें, आप ये राज्यों के जो विधान सभा चुनाव है, कम से कम ये चक्र तो पूरा कर लिया है, उसने क कॉंग्रेस के बिना ही, यहां तो ये साफ हो गया है, लेकिन सवाल 2019 को लेकर है, क्योंकि इन तमाम दलों को साथ आना ही पड़ेगा, आपने देखा होगा, कि चक्री जिस तरीके से जीरो आकार में घूमती है, मायवती को जीरो ही मिला था, मायवती को बसपा को जीरो ही मिल बिजरूरिया था, इसलिए मजबूरी है कि आना ही पड़ेगा साथ में, कॉंग्रेस के साथ में तो आना ही पड़ेगा, लेकिन उससे पहले बसपा के साथ तो आप तस्वीरे देखिए, कि बसपा के साथ थो ऐलान हो ही गया है, और एक बार फिर बयान आ गया है खिलेश य कि इस महागडबंदन की अगवानी कौन करेंगे क्या राहूल गांधी करेंगे या फिर ये तो तमाम चहरे दिख रहे हैं इनमें से कोई और चहरा छांटने के पोशिश होगे नेत्रत में क्या ये सभी चुनाव लड़ने को तैयार हो जाएंगे क्या राहूल गांधी को अपना नेता मानेंगे ये बड़ा सवाल है ये हलाकि मैं देखे ये तस्वीर एक नजर आई थी तब जो है एक तस्वीर दिखाए गई थी कि ये 2019 का स्वरूप हो सकता है 2019 में इसी तरीके से सभी पार्टियां जो हाथ में हाथ डाले जो है सभी पार्टियों के प्रतनेधित्व नजर आये थे कि इसी तरह से सब एक साथ एक जुट हो का चुनाव लड़ेंगी लेकिन वो जो तस्वीर थी एचड़ी कुमार स्वामी के शपत गरेंट समारों की ये तस्वी बाजी का हिस्सा बनते हैं तो पूरा महला खड़ा होके देखता है और जब ये अगर पोलिटिकल रंग में इसे देखा जाए तो जब ये महा कटबंधन के बोम चलते हैं तो फिर विरोधी खड़े-खड़े देखते हैं अब जब आतिश-बाजी होती है तो फिर वो एक त होती है जब ये महा कटबंधन बन जाता है कोई ऐसा स्ट्रोंग गटबंधन बनता है तो फिर विरोधी खड़े-खड़े देखते हैं आप इसी तरीके का कटबंधन हम बिहार का जिकर कर रहे हैं लेकिन उत्तर परदेश में आप सोचके देखिए कि बसपा कॉंग्रेस और खाने पड़ी धी जिन पर वीजेपी का कबजा था जहांपर जो बीजेपी के मुख्य मंतरी थे वह सांसथ थे लेकिन यहां पर एक चीज sticker आपने नोटिस की महिंदर की जब तमाम दुरंदर सामने हैं आपने कहा कि सपा बसपा और कॉंग्रस यह साथ में आई तो बीजेपी के लिए मुश्किल खड़ी कर दी बीजेपी को इनों गेर लिया बीजेपी की वोट जो है वो रोक दी इनों ने लेकिन इसमें जब उतरप पसंद नहीं आया यहां पर जब बीजेश जो है वो साथ में शामिल हो गई तब ये तीन की तिगड़म जो है इसने कमाल किया है लेकिन जब बीएसपी की बात हो रही है यहां पर कि बीएसपी की आने से ही अगर हम फूलपूर देखें गोरखपूर देखें जो सपा और कॉंग्रस मिलकर उतरपरदेश के विधान सवा चुनावों में नहीं कर पाई थी वो बीएसपी के साथ आने के बाद उपचनावों मिखेल नजर आ रहा है यहां बीएसपी आप पस बयान बाज़ी की फूल जड़ी आ और यह फल जड़ी इसलिए इसलिए इपॉर्टमटल कि जब फूल नहीं करता है लेकिन फिर भी सबकी पसंद है छोटे बच्चों से लेकर चाहे बड़े बुजर्गों अगर वो कोई और पटाखा जलाए ना जलाए लेकिन फुल जड़ी जरूर सबको पसंद आती है आप हर जगह देखेंगे कि अगर कहीं पर भी किसी को गठबंधन करना है किसी भी राज्ये में गठबंधन करना है तो सबसे पहली पसंद बीएस्पी ही होती है पिल्कुल चाहे हम याना की बात कर लीजी और तमाम राज्यों की बात कर लीजी जहां पर चुनाओ होने कॉंग पोलिटिकल आतिश बाजी में बहुत सारे पटाखे बचे हुए हैं जिन में पॉलिटिकल मसाला है जी बारूत भरा हुआ है और और कौन कौन से पटाखे हैं जिनको समझ कर हम राजनिती की चाल समझ सकते हैं अगर आप सरकार में हैं तो आप किस तरह के फैसले लेते हैं क्योंकि उन्हें फैस्लों के बल पर आपको आगे vote भी जो है मांगने हैं जुनता के बीच में जाकर तो एसे ही एक फैसला कहलो या एक कहलो मांगनी हुद्स का'll लिया गया तो उसके बाद जो आसपास और क्या हो रहा था वो किसी को कुछ सुनाई नहीं दिया एक एक बम की तरह फटा था भारत के अंदर 2016 में यह हैं नोट बंदी आठ नोवंबर का दिन दिवाली आज 7 अवंबर की है और अगले ही दिन यानि कल ही दो साल पहले जो है यह बंदी नार और जब यह फैसलन का फैसला लिया गया था हाला कि बहुत सारी आलोचना भी रहुकी थी अरूगों के सामने बहुत सारी मुष्किले थी जो उसके बाद में खड़ी हो गई थी इसके साथी नोट बंदी जब हुई तो इसको भुना आने की बहुत कोशिश की ग इतने में बड़ी एहम भूमी का रही नोट बंदी जैसे फैसले की ना सिर्फ जो मोदी सरकारे उसने भुनाया बलकि विपक्ष ने इसको पूरी तरह से भुनाने की कोशिश की थी विपक्ष ने भी बिल्कुल जहां जहां भी जो है राहुल गांदी जाते थे या विपक्ष उतरप्रदेश, पंजाब, गोवा और साथ में ये जो चुनाव हुए तिन राज्यों के वहां पर जो फैसला आया वो बीजेपी के फेवर में आया यानि कॉंग्रिस ने जो कोशिश की वो उसको फायदा नहीं कर पाई ये मतलब बीजेपी ज्यादा तर जगव पर एस पर रही और ये जिस तरीके से इन्हों ने कहा कि ये बड़ा डेरिंग वाला फैसला होता है अनार भी आप देखेंगे आप अपने गली महले में जब भी आप आतिश बाजी को देखेंगे तो अनार जलाने वाला अलगी डे जाए बेदी हां अनार जलने के बार में फटता है वो अनार बम होता है तो नोट बंदी के साथ भी कुछ हैसा ही हुआता और रोशनी के दूक्ष में ख़ड़ै कि कोशिच की आखर यह है क्या उस वक्त जो है तो रोशनी निकल रहे थी बहुत सारी उम्मीदे निकल रहे थी बहुत सारे दावे निकल रहे थे पचास दिन दे दिजिए जैसा आपको चाहिए वैसा देश मिलेगा तमाम भरस्टा लेकिन जो नोट बंदी जो कहा गया था कि यह अनार है जो है इसमें सिर्फ आपको रौष्णी नजर आएगी कि लेकिन रोष्णी के बाद में इसका भम भी नजर आ रहे हैं और नोट बंदी का ये बुलेट बॉम ही है मेरे पास और नोट बंदी का भी 80 में बड़ा फैसला है और ऐसली रिजल्ट DM programs अभी भी उसमें से एक उम्मीदों की रोशनी निकल रही है, कि इससे बहुत सारा फायदा होने वाला है, टेक्स कलेक्शन में बहुत ज्यादा इजाफा होगा, ये तमाम दावे किये जा रहे हैं, नोट बंदी के बाद, नोट बंदी का जो कुछ हुआ है, ये देश के सामने हैं, अलग अलग परसेप्शन उसको लेकर अभी भी हैं, लेकिन GST का क्या कुछ होना है, इसका कितना फायदा होगा, ये निकल कर सामने आना है, आपके पास जो अनार था, ये नोट बंदी का था, लेकिन मेरे पास जो अनार है, मेरे पास राफेल का अनार है, आप ये नरेंदर मोधी तैग करते थे, बीजेपी तैग करती थी, लेकिन जफ से राहूल गांदी ने ये अनार को आग दी है, राफिल वाले को, तो उसी के इर्दिगिर्द तमाम समवाद हो रहा है, रोज नएने खुलासे हो रहे हैं, रोज नएने सवाल उठ रहे हैं, और सवाल उठ रहे हैं, सीधे देश के प्रधानमंत्री के उपर, सीधे प्रधानमंत्री को निशाना बनाया जा रहा है, और मेरी नजर में ये जो अनार है, ये राफिल का अनार है, लेकिन राफिल का अनार जो है, अभी मानने को तयार नहीं है, मोधी सरकार की इस अनार ने भूलते हैं कम से कम लेकिन अभी ये धमाका होना है ये धमाका हो चुका है देश के अंगर लेकिन जो केंद्र सरकार है मोधी सरकार है वो मानने को तयार नहीं है कि ये धमाका देश में हुआ है और जब राफल की बात आती है महिंद्र जब राहुल गांदी राफल को लेकर को यानि उनकी तरह से जो वो बोलते हैं वो लड़ी है कि किस तरह से के बार एक वारोप लगाते हुए या अपनी बात कहते हुए चले जाते हैं यह आप देखिएगा कि हमारे देश में जो मीडिया का समवाद हो गया है या पोलिटिकल समवाद हो गया है उसमें किसी भी सवाल का जवाब नहीं मिलता है जब कोई सवाल आप है कि कांग्रेस ने फला फला फलां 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 यह किया था मतलब इस तरीके से मानकर चला जाता है की जो तमाम सवाल पाक साफ है, यह अभी तैहोना बाकी है, यह अभी तो अनार्प को आग दी गई है, इसमें असली धमाका, तो अगर इसकी जांच होगी, उसके बाद उसमें कितना धमाका होता है, उसके अंदर कितना बारूद है, उससे कितनी आवाज निकलती है, उससे कितना दहल जाता है मा प्रदान मंत्री थे राज़िव गांधी मिस्टर क्लीन उन्हें कहा जाता था मतलब पाक, साफ, चवी और राजनीती से इतर किसम के आदमी थे लेकिन मजबूरी में राजनीती में उन्हें आना पड़ा लेकिन राजनीती में ठिक ठाक सब कुछ चल रहा था फिर एक सुरक्षा सौधा हुआ बोफोर्स का सौधा हुआ दलाली के आरोप लगे शायद 65 करोड के आसपास की दलाली के आरोप लगे कि इंडिया में दलाली बाटी गई है लोगों को पैसे दिये गए हैं सौधे को करवाने के लिए और उंगलिया उठी सरकार के उपर उंगलिया उठी सीधे देश के प्रधानमंत्री राजियू गांधी के उपर और उसके बाद पार्टी के ही एक नेता वीपी सिंग वो आंदोलन खड़ा करते हैं पार्टी से अलग हो जाते हैं, हालात ये हो जाते हैं, कि अगली बार जब सरकार चुनने की बारी आती है, तो कॉंग्रेस का सफाया हो जाता है, राजी उगांधी की सरकार का सफाया हो जाता है, और एक नई किसम की जो राजनिती की शुरुआत होई, जो नई नेता उभर कर स सकता है जो सरकार के लिए घातक हो सकता है एक और यहां पर महिंद्र क्योंकि अभी बोफोर्स का धमाका हो चुका था तब सरकार का सफाया हुआ अभी राफिल के धमाकी का इंतिजार है यह होगा कि नहीं होगा यह अपने आपमें सवाल है छोटा सब एक जल लोटते हैं लेके बाद एक बार फिर आपका स्वागत है स्वागत आपका स्टेट टॉक में स्वागत है आपका पॉलिटिकल आतिश बाजी में पॉलिटिकल आतिश बाजी का यह तमाम साजो साबान आपके सामने है जिकर हो रहा था अनार का जिकर हो रहा था राफिल का लेकिन हमारे पा आग लगा दी गई है इसमें से तमाम रोशनी निकल रही है सब कुछ चौंधिया गया है और आखों के सामने ऐसा अंधेरा चाया है कि तमाम मुद्दे गोन हो गए हैं तमाम बहस पीछे छूट गई है तमाम मसलों के उपर चर्चा छोड़ कर आज की तारिख में राम मंदिर के उपर बहस हो रही है चर्चा हो रही है और शायद यह पहला मौका हो जब हम सेलिब्रेशन के मौके के उपर दिपावली के मौके के उपर राजनितिक बहस देख रहे हैं राम मंदिर के उपर और ऐसी आकरामक बयान बाजियां देख रहे हैं जो आमतोर पर नहीं होती थी तो ये जो अनार है ये आग दिखाई गई है राम मंदिर के अनार को ये जो अब शोला बनती जा रही है जी बिलकुल देखे राम मंदिर का मसला कितना एहम है बीजेपी के लिए शुरुआत हुई थी पालंपूर में इनका एक सम्मेलन हुआ था उसमें प्रति बधता जाहिर की गई के राम मंदिर को बनवाया जाएगा विश्व हिंदु होता है कि फिर वहाँ पर जो एक विवादित धाचा था बाबरी मस्जीद कुछ उसे कहते हैं विवादित धाचा उसे कुछ लोग कहते हैं उसे डहा दिया गया और उसके बाद देश में जैसा माहुल बना वो देश के लिए चाहे बेशक सही ना हो देश के भाईचारे के के लिए बेशक्स सहीना हो लेकिन बीजेपी के लिए सही था. दो सीटों वाली पार्टी फिर तिहाय के आंकडे तक बुहुंची. नहीं के आंकडे तक पूँची. तिहाय के आंकडे तक पूँची. मंध्ड पर अगर जब भी चुनाव होते हैं बीजेपी के मैनिफेस्टों में ये मुद्द हमेशा शामिल रहता है, बीजेपी के लिए ये एक तरह से सास देने वाला मुद्दा है बिजेपी से नहीं छूट सकता है और एक तरह से बाहन सकते है महिंद्र की ये मुद्दा जो जो भी विवाद हुआ उनिस तो बानवे के अंदर हाला कि एक विवाद जो खड़ा हुआ था विवाद धांचे के गिरने के बाद उसने बीजेपी को एक ऐसा मुद्दा दे दिया जो वो हमेशा अब दशकों तक बुना रही है लेकिन अब आज की तारिख में ये हो रहा है कि उसी मंच के उपर तमाम राजनितिक दलों को लेकर आने में बीजेपी काम्याब रही है अब तमाम लोग बीजेपी के उपर सवाल जरूर कर रहे हैं लेकिन उनसे भी सवाल किस तरीके से सुनवाई करनी है रेगुलर सुनवाई करनी है कौन सी बेंच की तरफ से सुनवाई करनी है मतलब कोर्ट की तरफ से फिलाल ऐसी कोई जल्दबाजी नहीं है जैसी राजनितिक जल्दबाजी दिखाई जा रही है और ये दबाव बनाया जा रहा है कि कोर्ट के फैसले का इंतजार मत कीजिए अध्यादेश लेकर आईये आपके पास क्या कोई और धमाका प्लकुल लेकिन रामंदर तो अभी बनेगा कब बनेगा वो जो है अभी इंतजार रहेगा क्योंकि अध्यादेश लाने की का दबाव बन रहा है लेकिन वो क्या स्तरकार लेकर आएगी ये भी सवाल है सुप्रीम कोट में माम राहे लेकिन इसी बीच में जो मंदर मंदर की दौर लगाने जो है वो सभी पार्डियों नरेंद्र मोधी की तरह ही अब मंदिरों का दौरा जो है वो भी कर रही है गुजरात चुनाव जब थे उस वक्त उन्होंने वो दौरा शुरू किया था गुजरात में सफलता नहीं मिली लेकिन उसके बाद करनाटक में बेशक बैक सीट पर बैठना पड़ा लेकिन सरकार बन गांदी चल पड़े हैं और पीए मोधी और बीजेपी जो है वो पहले से ही चलते हुए नजर आ रहे हैं यहां तक की राहूल गांदी जब जाते हैं तो जब मांसरोवर यात्रा पर गए तो उसके बाद तो यह तक स्तिती बन गए थी देश के अंदर की जहां भी राहूल गए तो ब्रहूल गांदी जिसे आपने बॉम कहा था यह मीरा रोकेट है और एक मेरा रोकेट है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी आप अगर इसको सही दिशा दे दी जाए तो फिर ये सिधा आसमान की तरफ जाता है तो फिर ये कहां पर जाकर आग लगाता है यानि जिस बॉटल में रखा जाएगा उस बॉटल के अंदर कितना सीधा इस रॉकेट को रखा जाएगा इस पर डिपेंड करेगा ये बहुत डिपेंड करेगा और आज की तारीख में और अब तक ये देखा गया है कि नरेंद्र मोदी ऐसा रॉकेट है जो एक दिशा में जा जाता है वो सीधा जाता है और आसमान की उंचाई तक पहुंचता है जो मतलब एक लक्षे निरधारित किया जाता है कि इतनी उचाई के बाद जाने के बाद इसको फटना है तो नरेंद्र मोदी नजर आते हैं इस तरीके का रॉकेट लेकिन राहुल गांधी ऐसा रॉकेट मतलब एक अच्छा खासा भाषन देते देते उनके मुझसे कुछ न इसा निकल जाता है कि वू सारा का सारा स्पीच सारी की तरी धराशाई हो जाती हैं धराशाही हो जाती हैं यही होने का जिकर किया विद्हीरbased कि रहेंश के भीच अदम ले डिया के श्युनाम लिया और पताखा बचता है एक जो सबसे important पताखा है महंदर इन सब पताखों का तलस्खर हो गया लेकिन एक ये पताखा है ये यहाँ पर बड़े बड़े पताखे हैं य पताखे जो है एक packet के अदर कुछ छोटे छोटे पताखे हैं ये नजर छोटे आ रहें लेकिन ये पटाके बड़े हैं ये पटाके हैं देश के विकास के ये पटाके हैं देश की खुशाली के और ये पटाके हैं रोजगार के ये पटाके हैं देश के भविश्य के जी बिलकुल आप देखिएगा कि ये बड़ी बड़ी आतिश बाजिया होती हैं ये राफिल का मसला हो गया हिंदूतो का मसला हो गया यह तमाम बयान बाजियां हो गई यह बड़ी बड़ी आतिश बाजिया होती हैं लेकिन सब के बीच आप देखिएगा कि यह संवाद नताखों का संवाद कहां छूट गया वो मैनिफेस्टो कहां पर छूट गया वो नया भारत कहां पर छूट गया जिसका जिक्र लगातार किया जा रहा था 2014 में 2014 से पहले वो बुलेट ट्रेन कहां पर है आज की तारीख में वो स्मार्ट सिटीज कहां पर है वो सांसद आदर्श ग्राम कहां पर है उन पर योजनाओ का क्या कुछ हुआ सुच भारत अभियान जिसे शुरू किया गया था उसका कितना असर हुआ हमारा भारत कितना सुच हुआ ना खाऊंगा ना खाने दूंगा ये रफतार कहां तक पहुँची इस नारे का कितना असर देखने को मिला बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ इतना कहा गया क्या उतना निभाया भी गया ये जो तमाम छोटे छोटे सवाल है इस छोटी सी पुडिया में बंद हैं इस छोटे धमाके हैं आज कल इनका शोर सुनने को नहीं मिलता है लेकिन हम ये चाहते हैं कि इन तमाम आतिश बाजियों के शोर में इन तमाम धमाकों के शोर में इन छोटे धमाकों को इन छोटी आतिश बाजियों को बार फिर से आप सभी को हैपी दिवाली हैपी दिवाली